तो यार ये पार्ट टू है मैं एक दो चीजे बताना भूल गया था पार्ट वन में तो ये मैं बस आपके हैलेप लिए कर रहा हूं तो अधिटिंग वगरा नहीं करूंगा तो मैं इसको अलग से वाली वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूं वो पार्ट वन के नाम से जाएगी पहली वाली है पार्ट टू के नाम से दो चीजे जो मता मैं भूल गया कि जो मैं शोरूम में गया था फॉन देखने के लिए तो जीटी टू मेरे को नहीं मिला था पर जीटी टू प्रो मिला था तो उसके बेजल्स देखके और इसके इमिज में देखके और एक दो वीडिय एक घर मैं इसको लिए धाल के य्युज करता हूँ अधू है दो इसके ना बैजांतों आपको बिल्कुल कम लगी हो और यह नो मेरे को बिल्कुल जीटी टू प्रोड़ के ओक चटचा जीटी टू प्रो के जैसे ही अब दब देखो बेजल्स अब मेरे को कम लग रहे हैं और जीटी टू प्रो के जैसे ही बिल्कुल लगता अभी है वेजल्स इसके एक पॉइंट यह हो गया और दूसरा पॉइंट जो था अब ना आप सोचोगे कि यार एंटी टू अगर आए सब सीप्यू थ्रोटल यह कोई टेस्स नहीं घरे दिखाया यार आप फॉन प्रेक्टिकल यूज के लिए ले रहे हो ना कि यह सीप्यू थ्रोटल वगर यह सब करने के लिए यूज करने के लिए यह एक बर को अच्छे और यह टेक रिवियर जो करते ना उनको एक परस्पेक्टिव मिल जाता है प्रोटल के बारे में तो सीप्यू थ्रोटल वगर करो करें तो दो लाग से तो ओपरी स्कॉर मिलेगा आपको और हीटिंग इसू नहीं आएगा थ्रोटल भी नहीं हो गए और एंटी टू की दो ब प्रोटल वाट रहीं होता है और एंटी टू स्कॉर उपर नीचे की जा सकते हैं और यह तो यह बात रहा रहना हो तीसा फीचर में बता रहता है कि जैसे आप जीटी मोड ओन करते हो ना और यह मस सा लोग बन क्याता है और इससे ना यह भी ओन हो जाता है ओन अल्ट्र है तो बिल्कुल इसमूद मुलत बहुत इसमूद परफॉर्ण से मिलता है आपको कोई भी लैक्स एक महसूश नहीं होगा और तीसरा पॉंट में बहुत जो मेरा में पॉंट अब बताना भूल गया कि इसके ने कनेक्तिवीटी कनेक्टिवीटी बताना भूल गया हुआ स्पीड टेस्ट, कनेक्टिविटी इसकी बहुत बहुत बढ़ी है, अभी तक मैंने जितने फान उसके सबसे बढ़ी है कनेक्टिविटी है, इसके जो नेटरक आते हैं, जहां पर अभी मैं बैठा हूँ, यहां पर किसी भी जो मेरा वाइफाई हो दूर है थोड़ा, तो किसी इसकी डिवाइस का, जो स्पीड टेस्ट होती है, वो 100% नहीं आपाती है, पर इसका देखो, 100 Mbps नहीं आपाती है, और मेरा 100 Mbps का प्लान है, वे देखो किनी अच्छी स्पीड इदे रहां पर, यार इस नहीं, और ये मैं अभी किसकी साथ कर रहा हूँ, मैं 4G वाले के साथ कर रहा हूँ, 5G वाले के साथ भी करके दिखा हूँ, अप्लॉड स्पीड भी काफी आती है, और ये कंसिस्टेंसी स्पीड जैता है, जैसे कि अभी आपने देखा था किनी जल्दी डाउन ओड हो गयो तो, और एक और बड़ी अबात है, जैसे अगर आपने कभी अप्ल के डिवाइस यूश किया हो ना, उसमें जैसे ही आप वाइफाई का बटन दबाते हो, तो एकदम से कनेक्ट हो जाता है, एकदम से यहाँ पे सिगनाल जाते है, इसमें भी वैसी होता है, ब्लॉड तो ये 3 पॉइंट मिस्पी हो गए थे, आप ले सकते हो बिल्कुल अगर आपके 30,000 में अगर आपके फॉन रहा है तो आप इसको बिल्कुल कंसीडर को सकते हो, थैंक यू